हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है। और आज हम English with bk mishra sir में आज से एक मैं सेशन शुरू करूंगा जो सभी बच्चों की, सभी जितने भी स्टूडेंट्स हैं उन सभी के लिए प्रॉब्लम का सबब बना हुआ है। आज मैं उन सभी बच्चों के लिए अपनी तरफ से अपने यूट्यूब चैनल पर ऐसे ऐसे शब्दों को आप सबके साथ मैं प्रैक्टिस कराऊंगा जिन शब्दों को ssc बार-बार पूछता। Vocab is the biggest problem to all aspirants because how to learn, that one is a question in all aspirants in mind. सभी के दिमाग में ये बात बनी पड़ी है कि आखिर हम वोकैब को तैयार कैसे करें। मैं आपको बताना चाहूंगा कि आपको YouTube पर बहुत सारे ऐसे चैनल्स हैं, मिल जाते हैं, जो दावा कराते हैं कि हम ये कर देंगे, ये हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा, ये कर लो, 10 मिनट में vocab याद कर लो। मैं बस इतना आ, आपको बताना चाहता हूं कि अगर मेरे यानी कि हमारे द्वारा vocab याद करा देने से आपको याद हो रहा होता तो आज पूरी दुनिया को vocab vocab ही याद हो गया होता, क्योंकि बहुत सारे चैनल्स, बहुत सारे शिक्षक vocab याद करा रहे हैं। मैं भी उन्हीं में से हूं। लेकिन एक बात मैं आपसे ये कहना चाहूंगा कि दो बातें जरूरी हैं जानना। देखो, ग्रामर्स के रूल्स की अगर बात करोगे तो ग्रामर्स के रूल्स अगर किसी स्टूडेंट को किसी टीचर के द्वारा पढ़ाया गया नहीं समझ में आता तो किसी टीचर की गलती हो सकती है कि भाई रूल्स को एक्सप्रेस करने में गड़बड़ किए हों या कुछ भी। लेकिन अगर किसी शिक्षक के द्वारा vocab दिया गया हो और किसी विद्यार्थी को याद ना हुआ हो तो इसमें टीचर की कोई गलती नहीं। क्यों? क्योंकि याद करने और कराने का जो मामला है वो टीचर नहीं कराएगा, आपको करना होगा। बात समझ आ रही है? यानी किसी टीचर के द्वारा vocab अगर दिया गया है तो vocab बच्चे को अपने से समझना होगा, इसे कोई याद नहीं करा सकता। किसी के बस की बात नहीं कि किसी के दिमाग में vocab डाल दी जाए।
तो दोस्तों इन सब बातों से बिल्कुल आप हटके रहें और इतनी चीज को समझें कि एक्चुअलिटी क्या है, वाकई में वास्तव में बात क्या है। बात इतनी है मेरे दोस्तों कि आपको वोकैब का सेक्शन दिए गए शिक्षक के द्वारा शब्दों की प्रैक्टिस स्वतः करनी होगी, इसका कोई ऑप्शन नहीं, कोई उपाय नहीं। बाकी तो ये हम कहते ही हैं कि एक घंटे में 50 वोकैब याद करा देंगे, 60 वोकैब याद करा देंगे। हमारी अपनी मार्केट है सर, अपनी मार्केट बनाया जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। मगर हाँ, इस बात को बिल्कुल भी आप ध्यान में रखना, वोकैब को याद कैसे करना होगा। वोकैब को याद बिल्कुल भी नहीं करना है, ये आप दिमाग से अपने निकाल के फेंक दो, क्योंकि वोकैब को याद आप कर ही नहीं सकते। आज आप मान लो, आज आप मान लो 50 वोकैब याद किए, अगला जैसे 50 याद करोगे ये 50 आपको भूल जाएगा, ये गारंटेड है, ये गारंटेड है। जैसे ही अगला आपने 50 याद किया वैसे ही जो पीछे का 50 था वो भूल जाएगा। बात समझ में आ रही है? तो सर याद नहीं करना है, हमें समझना है। समझना कैसे है, एक एक करके चीजों को देखेंगे और प्रयास करेंगे कि आपको हमारे वीडियो के माध्यम से जितने भी शब्द आप तक प्रोवाइड कराए जाएं वो सभी शब्द याद हो जाएं। याद क्या हो जाएं, दिमाग में बन जाएं। ठीक है, तो आइए शुरुआत करते हैं। और आपको आज से English with bk mishra sir के यूट्यूब चैनल पर वोकैब की प्रैक्टिस प्रॉपर मिलने वाली है। वोकैब, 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 आप सब लोग वोकैब पर ही काम करोगे, वोकैब पर ही आपको समझना है, क्योंकि 60% of whole examination marks depend on the vocab. किसी भी तरीके की परीक्षा की बात अगर की जाए तो सर 60% आपका वोकैब से क्वेश्चन होता है, 40% क्वेश्चन आपके ग्रामर सेक्शन से होता है। ठीक है, आओ ध्यान दें और बात को समझना शुरू करते हैं। आपके बैच का नाम होगा समर वोकैब। आपके इस बैच का ये नाम होगा समर वोकैब पार्ट 1। ये पार्ट आपका धीरे-धीरे बढ़ता चला जाएगा। क्या होगा? Summer vocab. So without any further late let's begin. शुरुआत की जाए, शुरुआत की जाए और पहला शब्द ये रहा। पहले शब्द के साथ-साथ चीजों को हमें समझना होगा, यानी शब्द की मीनिंग के साथ-साथ हम एंटोनिम और सिनोनिम को भी खूब बढ़िया से करते हुए चलेंगे। तो पहला शब्द आपके सामने, पहला शब्द आपके सामने रहा एब्लेज। एब्लेज का मतलब मेरे दोस्तों किसी भी चीज को प्रज्वलित करना, प्रज्वलित होना या करना या उज्ज्वलित करना, ठीक है, या आप कह सकते हो प्रकाशित करना, प्रकाशवान हो जाना, ठीक है। ये आपके पहले शब्द की मीनिंग कि एब्लेज का मतलब हुआ प्रज्वलित करना, प्रकाशित करना या उज्ज्वलित कर देना, एब्लेज का मतलब हुआ। ठीक है भाई, एब्लेज का मतलब अगर हम याद करने की कोशिश करें, याद करने की कोशिश करें तो एब्लेज का मतलब होता है भाई, एब्लेज का मतलब क्या क्या हुआ? प्रज्वलित करना, उज्ज्वलित करना या फिर प्रकाशित करना, प्रकाशमय कर देना, ठीक है, एब्लेज का मतलब। अच्छा एक बात बताओ, एब्लेज इसके एंटोनिम की अगर बात की जाए या इसके सिनोनिम की बात की जाए, पहले एंटोनिम और सिनोनिम की बात कर लेते हैं, इसके बाद हम इसको याद कराने का ट्रिक बताते हैं, ठीक है। जैसे कह सकते हो ब्लेजिंग, ब्लेजिंग शब्द है और ये ब्लेजिंग का मतलब क्या होता है? प्रकाशित हो जाना, सिनोनिम है सर, याद ध्यान दीजिएगा, ठीक है। आप कह सकते हो बर्निंग या आप कह सकते हो फ्लेमिंग, यानी ब्लेजिंग, बर्निंग, फ्लेमिंग, ये क्या कहता है? इसका मतलब ये होता है कि प्रकाशित कर देना, प्रकाशमय कर देना, ठीक है भाई। अगर इसी के एंटोनिम की बात की जाए, इसी के एंटोनिम की अगर बात की जाए, जैसे एंटोनिम अगर इसका हम कहें काम एंड एक है कूल, ठीक है भाई, दो आपके ये एंटोनिम्स काम। एब्लेज, एब्लेज का मतलब क्या होता है? प्रज्वलित करना, प्रकाशित करना या फिर उज्ज्वलित करना, ठीक है भाई। तो एब्लेज का मतलब क्या हुआ? प्रज्वलित करना। और एब्लेज को याद करने का जो तरीका है समझ लो, एब्लेज, अब लेज, अब लेज याद करने का तरीका मैं आपको बताना चाहूंगा। अब लेज, लेज कुरकुरे आप जानते ही होंगे, लेज और कुरकुरे आप जानते होंगे। अब लेज बोलो ना, बोलो भाई, अगर कोई बच्चा आपका रो रहा हो, कोई बच्चा आपका रो रहा हो तो उसे अब क्या करो, लेज दिला दो तो लड़का खुश हो जाएगा, यानी कि उसको उसके मन में, उसके दिल में क्या खुशी प्रज्वलित हो जाएगी, खुशी से वो भर जाएगा। ठीक है भाई, ठीक है भाई। तो खुशी उसके अंदर क्या होगी, प्रज्वलित हो जाएगी और खुश हो जाएगा। अबलेज, अब आपको कोई बच्चा आपका रो रहा हो, कोई लड़का रो रहा हो, लड़की रो रही है, उसको अबलेज दिला दो, उसका खुशी से मन प्रज्वलित हो जाएगा, खुश हो जाएगा। ठीक है भाई, बात समझ में आ गई। दूसरी बात एक्सीड, एक्सीड शब्द आया, बहुत अच्छा शब्द है, कायदे से समझते चलना। एक्सीड, एक्सीड शब्द आया सर। एक्सीड का मतलब होता है कोई चीज मान लेना, कोई चीज मान लेना। एक्सीड, एक्सीड का मतलब कोई चीज मान लेना, ठीक है ना, ठीक है भाई। अगर इसके, अगर इसके एक मिनट, थोड़ा सा गड़बड़ हुई है, थोड़ा सा गड़बड़ हुई है भाई, ये उल्टा लिख गया है, ये आपका, ये आपका ऊपर आपका सिनोनिम हो जाएगा, ये सिनोनिम हो जाएगा, ये एंटोनिम हो जाएगा। ठीक है भाई, ये गड़बड़ हो गई। उसी तरह से यहां पे भी देख लें सिनोनिम और यहां भी देख लें एंटोनिम। एक्सीड का मतलब किसी भी चीज को मान लेना, एक्सीड का मतलब किसी भी चीज को क्या करना, मान लेना। इसी के सिनोनिम और एंटोनिम की बात करें, कॉन्सेंट, एसेंट, कभी-कभी शब्द आपको मिलने का देखने को मिल जाता है एग्री, एग्री मिल जाता है, ठीक है। इसके लिए अगर कहा जाए रिफ्यूज, आप इसी का अपोजिट ले सकते हो डिसएग्री, डिसएग्री ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। या आप कह सकते हो रिजाइन, ठीक है भाई। ये इनका क्या कहलाया, एंटोनिम कहलाया। यानी एंटोनिम हुई रिफ्यूज, डिसएग्री, रिजाइन, और सिनोनिम हुआ कंसेंट, एसेंट और एग्री हुआ, कोई प्रॉब्लम ही तो नहीं है। एक्सीड का मतलब क्या होता है, एक्सीड, एक्सीड का मतलब होता है सर कोई चीज एक्सेप्ट कर लेना। क्या कर लेना, कोई भी चीज एक्सेप्ट कर लेना। एक्सीड का मतलब कोई भी चीज एक्सेप्ट कर लेना, है कि नहीं, यानी मान लेना। तो अगर मैं कहूं एसी से भाई मान लो आ, शादी कर रहे हो और शादी कर रहे हो, लड़का क्या कह रहा है कि भैया हम नहीं मानेंगे शादी जब तक मुझे तुम एसी नहीं दोगे। लड़का कह रहा है कि जब तक मुझे एसी नहीं दोगे हम नहीं शादी करेंगे, मानेंगे ही नहीं, हम बारात लेके नहीं आएंगे चाहे जो हो जाए, जब तक तुम एसी मुझे नहीं दोगे। तो क्या हुआ सर? एक्सीड। एक्सीड का मतलब यह हुआ कि एसी पा गया तो लड़का शादी के लिए मान गया, एसी पा गया तो लड़का शादी के लिए मान गया, यानी एसी पा गया एक्सीड हो गया, एसी पा गया तो एक्सीड हो गया, एसी पा गया तो एक्सीड हो गया, एसी पा गया तो एक्सीड हो गया, यानी कि एसी पा गया तो एक्सीड का मतलब मान गया। कोई प्रॉब्लम भाई? कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आओ नेक्स्ट वर्ड को देख लें, नेक्स्ट वर्ड को देख लें। नेक्स्ट वर्ड है क्या? एकम्प्लिश। एकम्प्लिश भाई, एकम्प्लिश का मतलब जो होता है, जैसे एकम्प्लिश का मतलब होता है अपराध का साथी, यानी हम कह सकते हैं इसको अगर कहें तो अपराधी नाम दिया जा सकता है। अगर अपराध के साथ हो, अगर अपराध करने वाले के साथ हो तो अपराधी हो, कोई प्रॉब्लम ही नहीं, बोल तो दो। हाँ, तो अब जब आपने अपराध किया है तो भाई अपराध करने वाला इंसान क्या होगा? एंटोनिम और सिनोनिम इसका देख लो भाई, है ना। एसोसिएट एक शब्द आता है, एसोसिएट, एसोसिएट एक वर्ड आता है, ठीक है भाई, एसोसिएट एक वर्ड आता है। एक शब्द आता है कॉन्फेडरेट, ठीक है, ये इनका अपना सिनोनिम हुआ। क्या हुआ सर? ये इनका अपना सिनोनिम हुआ, ठीक है ना। आपने नाम सुना होगा एनिमी का, है ना, एनिमी शब्द सुना होगा, बोलो भाई, एनिमी शब्द आप लोगों ने सुना होगा, है ना। एक शब्द आता है एडवर्सरी। तो कुल मिला के एकम्प्लिश का मतलब क्या हुआ कि अपराध का साथी, जो अपराध के क्षेत्र में अपराध जो लोग कर रहे हैं उनका सहयोग करने वाला इंसान, तो अपने आप में वो भी एक अपराधी ही हुआ। तो कुल मिला के हमें यहां पर एक बात ये कायदे से ये बात समझ आ ही गई कि भाई अकम्प्लिश का मतलब होता है अपराध। अब इसको याद करने का तरीका अगर देखा जाए तो सर एकम्प्लिश का मतलब हुआ ये काम पुलिस का, ये काम पुलिस का। अब एकम्प्लिस, एकम्प्लिस का मतलब ये काम पुलिस का, ये ट्रिक है, इसको ध्यान दीजिएगा। एकम्प्लिस का मतलब ये काम पुलिस का, एकम्प्लिस ये काम पुलिस का, एकम्प्लिस ये काम पुलिस का, एकम्प्लिस ये काम पुलिस का। तो जो पुलिस का काम होगा तो अपराध से रिलेटेड ही होगा, कोई इसमें दो राय नहीं, कोई न कोई अपराध ही होगा, वहीं पुलिस का यूज किया जाता है। पुलिस का यूज ऐसे नहीं किया जाता कि आ, जो है अपराध ना हो और पुलिस का प्रयोग है कि नहीं। तो भाई साहब पुलिस का अकम्प्लिस का मतलब हुआ ये काम पुलिस का, ये काम पुलिस का, और जो काम पुलिस का होगा वो अपराध से रिलेटेड ही होगा। कोई दिक्कत भाई? Next word adequate, next word adequate. Adequate का मतलब होता है योग्य, या आप इसी को एबल कह सकते हो भाई, ठीक है, एबल कह सकते हो। इनके सिनोनिम और एंटोनिम की अगर बात की जाए, सिनोनिम एंटोनिम की अगर बात की जाए, सिनोनिम अगर एंटोनिम की बात की जाए, कह सकते हो कंप्लीट, एनफ, कैपेबल, एबल, बहुत सारे शब्द आप सिनोनिम्स के लिए लगा सकते हो जितना आप चाहो। यानी शब्दों को किस तरीके से जोड़ना है, याद करना है, ये सभी बातें आपको इस तरह से सीखना होगा। इसी तरीके से शब्दों के अपनी विनियोजन को सीखना होगा। ठीक है भाई, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। अब आप इसी में इनसफिशियंट कर दो, प्रॉब्लम कुछ नहीं होगी। इनसफिशियंट, इनएडेक्वेट कर दो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इनएडेक्वेट कर दो, इनएडेक्वेट कर दो, कोई दिक्कत नहीं होगी। इनेबिलिटी कर सकते हो, इनेबल कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी सर, है ना। एक शब्द आता है अच्छा सा, स्कैंट। अब लो एडेक्वेट, एडेक्वेट का शब्द का मीनिंग हुआ योग्य या फिर एबल। इसको याद कैसे करेंगे सर? अड़े क्यों, अड़े क्यों सर, अड़े क्यों? अब देखो भाई, अब देखो भाई, मान लो तुम बाजार जा रहे हो, बाजार जा रहे हो और तुमसे, तुम, तुम, तुमसे कोई टकरा गया, अब तुम उसका कॉलर वॉलर पकड़ के, बस साले तुमने क्यों धक्का मारा मुझे, पता ना मेरे को धक्का क्यों मारा, और तुम कह रहा भैया माफ कर दो मुझे, माफ कर दो, जाने दो मुझे, जा, जाने दो, मैं अब नहीं गलती करूंगा। अब तुम क्या कर अड़े हो, नहीं मारेंगे मारेंगे मारेंगे। तो तुम अड़े क्यों हो? क्योंकि तुम्हारे अंदर किसी को मार देने की क्या है, एडेक्वेट है, एबिलिटी है, आप एबल हो कि आप उसे मार लोगे, इसलिए आप क्या हो, अड़े हुए हो कि जब तक तुमको मारेंगे नहीं तब तक तुमको छोड़ेंगे नहीं। ठीक है भाई, तो एडेक्वेट का मतलब क्या हुआ, अड़े हुए। नेक्स्ट वर्ड की बात की जाए, नेक्स्ट वर्ड की बात करें, जल्दी से आंसर आप लोग कर दो इस नेक्स्ट। चलो भाई, एडोलसेंट, एडोलसेंट का मतलब क्या होता है? हाँ, एडोलसेंट का मतलब होता है किशोर, नौजवान, है कि नहीं? एडोलसेंट, एडोलसेंट का मतलब किशोर या नौजवान भाई, किशोर या नौजवान। ठीक है, आप इसकी सिनोनिम और एंटोनिम तैयार कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। ठीक है, सिनोनिम आप इसको अगर कहोगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी, टीन एज्ड, यूथ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, यूथ कह सकते हो, है ना, बोलो ना। आप इसे यंग कह सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी, जवान इंसान है भाई, है नहीं। एंटोनिम की बात की जाए तो जो जवान ना हो, जो जवान ना हो, जैसे, जैसे एडल्ट, ग्रोन, ये आप इसकी एंटोनिम बना सकते हो। अब इसको याद कैसे करोगे भाई? Adolescent, adult, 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 adolescent, आप इसे एडल्ट शब्द से रिलेट कर लो। Adult, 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 adult का मतलब नौजवानी की स्थिति में प्रवेश करने वाला। ठीक है भाई, कोई दिक्कत तो नहीं है। नेक्स्ट शब्द है बिगविल। नेक्स्ट वर्ड है बिगविल।
बिगविल का मतलब क्या होता है भाई? बिगविल का मतलब क्या होता है भाई? इसका मतलब होता है कि गुमराह करना, गुमराह करना, ठीक है ना, यानी पथ भ्रमित करना, ठीक है भाई। किसी को किसी काम के लिए हटाना या करना, जैसे कहते नहीं हो कि यार ये कर लो ये सही रहेगा, ऐसा मत करो ये गड़बड़ है, तो गुमराह करना होता है। सर इसी की सिनोनिम और एंटोनिम की अगर हम बात करें, इसी के सिनोनिम और एंटोनिम की अगर मैं बात करूं, आप कह सकते हो चीट। चीट, चीट शब्द क्या है सर? धोखा देना, धोखा देना। सर गुमराह करना, धोखा देना बात एक ही है। आप कह सकते हो डिसीव या मिसलीड भी आप कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए सर। एंटोनिम इसी का अपोजिट हो जाना है। बोलो ऑनेस्टली, इनलाइटन, इनलाइटन या ऑनेस्टली आप बोल सकते हो, कोई दिक्कत ही नहीं, इनलाइटन, ठीक है भाई। इस तरीके से आप ना अभी तक छह ही शब्द सीखे हो ना, लेकिन आप करीब तीस शब्द सीख चुके हो, तीस वर्ड आप रट चुके हो, आपको याद हो गया होगा। अब बिगविल को कैसे यूज या, याद किया जाए भाई? बेगुल, बिगुल भाई जो बिगुल बजता है, बिगुल, बिगुल नाम सुने हो? बिगुल जो बजता है, जो बिगुल बजता है, तो भाई बिगुल जब बजता है तो मान लो जिस समय कोई प्रोग्राम हो बिगुल बजने वाला तो ठीक है यार, बिगुल जैसे लड़ाई झगड़े के लिए नहीं होता। जैसे होता क्या था कि जब राम रावण की लड़ाई हो रही थी, जब राम रावण की लड़ाई हो रही थी तो रावण लोग बड़े चालाक थे, राक्षस लोग, जानते हो क्या करते थे? फर्जिए बिगुल बजा देते थे, तो कुल सेना दौड़ पड़ती थी कि ले युद्ध शुरू, लेकिन कुछ होता नहीं था। इसका मतलब क्या हुआ कि गुमराह करते थे, सब उनको परेशान करते थे। ठीक है भाई, चलो नेक्स्ट वर्ड देख लो, नेक्स्ट वर्ड देख लो। अगला शब्द है विमान अशिवलरस। विमान को पहले देख लो। विमान का मतलब होता है किसी भी चीज का शोक, दुख, ठीक है भाई, शोक या दुख, शोक या दुख। इसके सिनोनिम और एंटोनिम की बात की जाए, शोक और दुख में इसके सिनोनिम और एंटोनिम की बात की जाए, मॉर्न, ग्रीव, डिप्लॉर, बहुत सारे शब्द आप लगा सकते हो यार, बहुत सारे शब्द आप यूज कर सकते हैं। समझ में आ रहा नहीं? ठीक है, इसी में आप कह सकते हो इंजॉय, रिजॉइस, है ना, लो इंजॉय करना, रिजॉइस करना, मजे लेना, है ना, ब्लिस करना। लो भाई, अब बेमान का मतलब क्या हुआ? इसको हम याद कर सकते हैं बेमन। भाई साहब ये बताओ, जैसे मान लो किसी के यहां कोई दुर्घटना घट गई हो, किसी के यहां कोई दुर्घटना घट गई हो, और जो दुर्घटना हो गई है उससे इंसान क्या रहेगा? दुखी रहेगा, दुखी रहेगा। तो उसको तुम कुछ भी करोगे वो क्या करेगा? बेमन करेगा ना, मन, मन लगा के तो करेगा नहीं, बेमन करेगा। तो बेमन का मतलब क्या हुआ? मन कब गड़बड़ हुआ? जब कुछ कोई दुख, कोई शोक उसके अंदर हुआ, तब तो वो बेमन करेगा, है कि नहीं? तो बेमन का मतलब क्या हुआ सर? बेमन से याद करेंगे बेमन को, बेमन को याद करेंगे बेमन से, ठीक है सर। शिवलरस, इसका मतलब होता है शौर्य, या कह सकते हो शौर्यवान, ठीक है, ठीक है भाई, शौर्य या शौर्यवान। इसके अगर सिनोनिम और एंटोनिम की बात की जाए, सिनोनिम और एंटोनिम की बात की जाए, कह सकते हो बोल्ड, गैलेंट, ब्रेव, बहादुर इंसान, ठीक है भाई, शौर्यवान, या आप इसे बहादुर भी शब्द कह सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। इसके एंटोनिम की बात करो भाई, टिमिड, बैशफुल, यही होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। इतनी आसानी से चीजों को सीखो। शिवलरस, शिवलरस। अब एक बात बताओ, शिवलरस, शिवा, शिवा कौन थे भाई? शिवा, शिवा कैसे थे? शौर्यवान थे, ठीक है। शिवा कौन थे? शिवा, शिवा, शिव, भोले शंकर, बोलो ना, शिव भोले शंकर कौन है? शौर्यवान है, बहादुर है, गैलेंट है, ठीक है, ब्रेव है, ठीक है भाई, पूरे के पूरे, अ, संसार के एक सृष्टिकारक हैं, है ना। शिव, शिव, शिव क्या है? शौर्यवान है, शौर्यवान है, बहादुर है, ठीक है। नेक्स्ट दो वर्ड और हैं, जरा देख लो ध्यान से। कंज्यूमेट, डिस्टिंक्ट। कंज्यूमेट का मतलब होता है किसी भी चीज को पूरा करना, पूरा करना, किसी भी चीज को पूरा करना भाई, ठीक है। किसी भी चीज को क्या करना? पूरा करना, कंज्यूमेट का मतलब हुआ। अगर सिनोनिम की बात की जाए, एंटोनिम की बात की जाए, इसी के सिनोनिम की और एंटोनिम की अगर बात की जाए, कह सकते हो अरेंट, कंप्लीट, परफेक्ट। क्या दिक्कत है, क्या प्रॉब्लम है? कह सकते हो कभी-कभी आप फिनिश, बहुत सारे शब्दों को आप लगा सकते हो, ठीक है सर। एंटोनिम की अगर बात की जाए इसकी, इम्परफेक्ट, इनकम्प्लीट, ठीक है सर। कंज्यूम करने का मतलब क्या हुआ? कंज्यूम करने का मतलब होता है कंज्यूम, कंज्यूम का मतलब कोई भी चीज टेकअप करना, कंज्यूम करना, इकट्ठा करना। तो जब कोई भी चीज इकट्ठा होगी वो क्या होगी? पूरी होगी। जब कोई चीज इकट्ठा होगी तो क्या होगी? पूरी होगी। तो कंज्यूम करना मतलब कंज्यूम करना माने बचा लेना, ठीक है, पूरी तरह से क्या करना? बचा लेना, ठीक है भाई। डिस्टिंक्ट, डिस्टिंक्ट का मतलब होता है स्पष्ट, स्पष्ट। डिस्टिंक्ट का मतलब होता है स्पष्ट।
ठीक है, इसके अगर सिनोनिम की बात करें, एंटोनिम की बात करें, इसका मतलब अगर मैं कहूं तो क्लियर, क्लियर हो सकता है भाई, क्लियर हो सकता है, है ना। कोई भी चीज डिफर हो सकती है, कोई भी चीज डिफर हो सकती है, क्लियर हो सकता है, ठीक है। एंटोनिम की बात अगर की जाए, एंटोनिम की बात अगर करें तो कोई भी काम डिम हो सकता है, कोई भी काम वैग हो सकता है। डिस्टिंक्ट की बात की जाए तो डिस्टिंक्शन आपने सुना होगा, डिस्टिंक्शन आपने एक शब्द सुना होगा, जो 75 नंबर के ऊपर पाने वाले को डिस्टिंक्शन दिया जाता है, डिस्टिंक्शन दिया जाता है ना, बोलो। तो अगर तुम 75 नंबर के ऊपर पाओगे तो ये स्पष्ट है कि आपको डिस्टिंक्ट कर दिया जाएगा, डिस्टिंक्ट आप डिस्टिंक्शन पा जाओगे, ठीक है भाई, डिस्टिंक्शन आप तभी पाओगे। तो कोई दिक्कत भाई, किसी को कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। आज इतना ही रखते हैं। करीब हम लोग, अ, मोर देन, अ, मोर देन, अ, 40 वर्ड हम लोगों ने आज सीखा है। कितना? मोर देन 40 वर्ड्स आज हम लोगों ने सीखा है। 40 शब्दों के साथ आज यही मैं अपनी क्लास को विराम देता हूं। इसके बाद मैं मिलता हूं आगे अपने पार्ट 2 में। और आज इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू।